नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम आप लोग के लिए e kalyan scholarship का payment रिलेटेड एक नया वीडियो लेके आया हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, ये वीडियो सभी स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, साथ ही साथ गुड न्यूज़ भी होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को आज पेमेंट रिसीव हुआ है। प्रूफ के साथ आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर स्टूडेंट, बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट्स किए हैं कि सर हमको आज पेमेंट रिसीव हो गया। बहुत सारे स्टूडेंट ईमेल भी किए हैं। अभी बात करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट को तो पेमेंट रिसीव हो गया है, ऐसे कुछ और भी स्टूडेंट है जिन लोग को अभी तक पेमेंट रिसीव नहीं हुआ, बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में पेमेंट रिसीव नहीं हुआ। तो आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल्स में बात करूंगा कि क्यों पेमेंट रिसीव नहीं हो पाता e kalyan का, क्या प्रॉब्लम रहता है जिसके वजह से फाइनल अप्रूव या अप्रूव होने के बाद भी स्टूडेंट को पेमेंट रिसीव नहीं हो पाता। तो वीडियो का आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप लोग e kalyan apply किए हैं और आपको अभी तक पेमेंट नहीं मिला तो आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक एक बार जरूर देख लीजिएगा। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। और हमेशा नया नया Update scholarship रिलेटेड पाने के लिए चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, पिछला कुछ वीडियो हम आप लोग को दिए थे e kalyan scholarship का payment के बारे में, जिसमें बोले थे कि धनबाद डिस्ट्रिक्ट, बोकारो, रांची, हजारीबाग स्टूडेंट को पेमेंट रिसीव हुआ और भी बहुत सारा डिस्ट्रिक्ट में स्टूडेंट को पेमेंट रिसीव हुआ जिसका Update हमको नहीं मिला। लेकिन अगर आपको अभी तक पेमेंट नहीं मिला तो किन रीजन के वजह से आपको पेमेंट नहीं मिलता, इस वीडियो में बात करेंगे। जैसे कि आप e kalyan scholarship apply करते हैं तो आपका सबसे फर्स्ट वेरिफिकेशन आपका कॉलेज लेवल होता है, फिर डीए होता है, फिर डीडब्ल्यू, फिर फाइनल अप्रूव होता है। ये सभी स्टूडेंट को पता है, जो न्यू स्टूडेंट है उन लोग को नया जानकारी मिल गया। उसके बाद बात करता हूँ, जैसे बहुत सारे स्टूडेंट का डीए के पास ही पेंडिंग रह जाता है और आगे अप्रूव ही नहीं होता, या फिर डीए अप्रूव ही है और आगे फाइनल अप्रूव ही नहीं हुआ, तो उन सभी स्टूडेंट का फाइनल अप्रूव नहीं हुआ, उन सभी स्टूडेंट को पेमेंट अभी नहीं मिलेगा। लेकिन जिसका फाइनल अप्रूव हो गया है और अगर पेमेंट नहीं मिल रहा तो क्या प्रॉब्लम रहता है जिसके वजह से पेमेंट नहीं मिलता जल्दी आप लोग का और दूसरे को पेमेंट मिल जाता है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा भी है जिसका बीच में अप्लाई तो करते हैं, कॉलेज वेरीफाई होता है, डीए कर देते हैं एक बार पेंडिंग, उसके बाद दोबारा वो अपना मार्कशीट वगैरह को रिसबमिट करते हैं, तो उस स्टूडेंट का पेमेंट क्या होता है, वेरिफिकेशन फिर डिले हो जाता है, जिसके वजह से उसका पेमेंट में भी डिले हो जाता है, क्योंकि उसका वेरिफिकेशन भी लेट होता है। डीए एक बार पेंडिंग कर देते हैं तो जिस प्रकार दूसरा स्टूडेंट का वेरीफाई होते जाता है तो जिसका डीए पेंडिंग वगैरह बीच में कर देता है उसका थोड़ा लेट हो जाता है। तो क्या क्या रीजन रहता है? सबसे पहला रीजन जो रहता है स्टूडेंट का अपना बैंक अकाउंट के साथ ही प्रॉब्लम रहता है, जिसके वजह से e kalyan का पेमेंट रिसीव नहीं हो पाता। किन किन कारणों की वजह से, जैसे अगर आपको पेमेंट मिल रहा है आपका अकाउंट में, आप अगर ग्रेजुएशन कर रहे हैं या फिर बीटेक कर रहे हैं, कोई भी कोर्स में कर रहा है, पहले आप अपना scholarship के अमाउंट को चेक करिएगा कि आपका स्कूल में जो आप या कॉलेज में जो scholarship आप e kalyan apply किए हैं उसमें आपको कितना अमाउंट मिलने वाला है। अगर आपको दस हज़ार से ज़्यादा अमाउंट मिलेगा तो आप देखिए जो अकाउंट नंबर आप दिए हैं, जो अकाउंट और e kalyan में डाले हैं, या फिर जो अकाउंट आपका NPCI में एक्टिवेट है उस अकाउंट में आपका दस हज़ार का लिमिट है या फिर नहीं है। जित, जितना स्टूडेंट को दस हज़ार से कम अमाउंट मिलेगा उन लोग के लिए कोई दिक्कत नहीं, उन लोग का भी बात करता हूँ। अगर आपका चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार तक अमाउंट आएगा तो आपको अपना अकाउंट को एक्टिवेट रखना है, थोड़ा बहुत ट्रांजेक्शन करके अकाउंट जैसे एक्टिवेट रहे। ऐसा नहीं है कि आप अकाउंट को छः महीना सात महीना से चालू ही नहीं किए, कभी ट्रांजेक्शन भी नहीं किए, अकाउंट पूरी तरह से डीएक्टिवेट हो गया तो आपका अमाउंट रिसीव नहीं होगा। और आप एक बात देखेंगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे इस वेबसाइट का लिंक दे दिए, check Aadhaar bank linking status. ये बहुत ही ज़रूरी है kalyan scholarship के लिए, यूपी scholarship के लिए, NPCI गवर्नमेंट scholarship के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपका NPCI में कोई भी बैंक अकाउंट एक एक्टिवेट होना चाहिए। यहाँ पर बहुत सारा स्टूडेंट का अभी क्या हो गया, डीएक्टिवेट हो गया। पहले एक्टिवेट था, एक साल पहले जब चेक किया था एक्टिवेट था, पिछला scholarship मिले एक्टिवेट था, बीच में वो अकाउंट बंद हो गया, अकाउंट का आईएफएससी कोड इधर उधर चेंज हो गया, जिसके वजह से उन लोग का डीएक्टिवेट हो गया। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे इस वेबसाइट का लिंक दे दिया है, यहाँ पर स्टेप देख लेंगे और NPCI चेक करने का लिंक भी दिया हुआ। आके अपना आधार नंबर को पुट करेंगे, यहाँ पर जो भी कैप्चा दिखाई दे रहा है उसको पुट करके सेंड ओटीपी करेंगे। आधार वाला मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा और आपका शो कर जाएगा कि आपका कौन सा बैंक यहाँ पर एक्टिवेट है। पहले बता दूं, e kalyan scholarship रिसीव करने के लिए आपका कोई भी बैंक अकाउंट यहाँ पर एक्टिवेट होना जरूरी है। नहीं एक्टिवेट रहेगा, डीएक्टिवेट रहेगा, एनए लिखा हुआ रहेगा तो आपको पेमेंट नहीं मिलेगा। क्लियर है, आपको बैंक जाके कांटेक्ट करना ही पड़ेगा, या फिर आप online India post payment bank या फिर पेटीएम में NPCI लिंक कर लीजिए। दो वीडियो हम बना चुके हैं, डिस्क्रिप्शन पे दे देंगे, आई बटन पे भी दे देंगे, आप लोग आके चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर 24 घंटा में आपको एक्टिवेट कर लेना है। उसके बाद और जो अकाउंट यहाँ पर एक्टिवेट है उस अकाउंट में अगर आपका तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार scholarship आएगा तो पैन कार्ड अपडेट किए हैं कि नहीं वो भी चेक कर लेंगे। बहुत सारा स्टूडेंट जैसे बीटेक में कर रहे हैं, उन सभी स्टूडेंट को पचास हज़ार, बावन हज़ार, चालीस हज़ार आएगा। पता चला कि स्टूडेंट का अकाउंट है और उसमें पैन कार्ड अपडेट ही नहीं है, उस केस में आपका पचास हज़ार उसमें रिसीव ही नहीं होगा, क्योंकि पैन कार्ड अपडेट करना जरूरी है अगर आपको पचास हज़ार से ज़्यादा ट्रांजेक्शन होता है। तो सभी स्टूडेंट को पता है, सभी को मालूम है पचास हज़ार से ज़्यादा लेन देन में पैन कार्ड चाहिए। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट के साथ हुआ है कि पचपन हज़ार, बावन हज़ार, पचास हज़ार scholarship आने वाला था, बीटेक का स्टूडेंट था और उसका scholarship आया ही नहीं। बाद में बैंक से कांटेक्ट किया, पैन कार्ड वगैरह अपडेट किया और NPCI में इस तरह एक्टिवेट करा लिया अपना अकाउंट, फिर एक महीना के अंदर उसका पेमेंट रिसीव हो गया। तीन बातों का आप लोग ध्यान देंगे। और जिन जिन स्टूडेंट को अभी तक पेमेंट नहीं मिला, वेट करिए, अभी पेमेंट में टाइम है। जब तक कि नया scholarship का फॉर्म e kalyan का नहीं आ जाता, सभी स्टूडेंट को पेमेंट रिसीव होते रहता। आप लोग सिर्फ अपना अकाउंट को अपडेटेड रखिए, पैन कार्ड अपडेट कर दीजिए, अकाउंट में पचास, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ का भी कम से कम वीकली ट्रांजेक्शन जरूर करते रहिए, ठीक है। ऐसे भी ज़्यादा ट्रांजेक्शन मत कर दीजिए कि कोई भी अगर CSP वाला बैंक अकाउंट है जिसमें कोई ट्रांजेक्शन लिमिट है तो मंथली ट्रांजेक्शन दस हज़ार का लिमिट है और आपका छः हज़ार आने वाला और आप छः हज़ार इधर से ट्रांजेक्शन करके रहेंगे तो भी पेमेंट नहीं मिलेगा।
तो आप अपने अकाउंट को थोड़ा ध्यान देंगे, कोई भी छोटा मोटा मिनी ब्रांच वाला अकाउंट जैसे यहाँ पर एक्टिवेट ना रहे, जो अकाउंट यहाँ पर एक्टिवेट रहेगा उस अकाउंट को अपडेटेड रखिएगा, बढ़िया बैंक अकाउंट रखिएगा ज़्यादा अमाउंट वाले के लिए, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही इन्फॉर्मेशन। आशा करूंगा वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड ग्रुप में सभी के साथ सेंड करिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अब दूसरे वीडियो पे।